जालोन में 20 सड़क पर पती पतनी का हाई वोल्टेज ड्रामा युप्ती ने ससुराल जनों पर मार्पीट और जबरन शादी कराने का लगाया आरोग मौके पर पहुँची पुलिस दोनों को खोतवाली रेकर पहुँची कुँच खोतवाली शेत्र के स्टेट बैंक के पास का मामला जिला चिकित साले के वाड में गंभीर बीमार महिला की तड़ब तड़ब कर हुई मौत प्रतक के परजनों ने अस्पताल में जमकर किया हंगामा अस्पताल प्रिशासन को जमकर कोसा ओफ सीजन की कमी से मौत का लगाया आरोग कांशी राम सहीट जिला चिकित साले की खटना कानपुर के नौबस्ता में डॉक्टर की पिटाई अपार्टमेंट के सेक्रेटरी विजे मिश्रा पर डॉक्टर ने लगाया आरोग कहां मैं कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज में जुटा हूँ अपार्टमेंट के लोगों को मुझे लग रहा कत्रा इसलिए करादी टीम के पहुंचते ही यूकों ने रिपोर्ट को फर्जी बताकर बेवजा परशान करने का लगाया आरोग सरकारी पोर्टल पर कोविड वैक्सीन के लिए रिजिस्ट्रेशन जारी एक मईस से अठारा साल के उपर के लोगों को लगेगा ठीका शुरुआत में रिजिस्ट्रेशन कराने में आई थी दिक्कत देश के अस्पतालों में आउक्सीजन के आपूर्टी और बढ़ाने के लिए पीम मोदी का एक और बड़ा फैसला पीम केर्स फंट से खरीदे जाएंगे एक लाग पोटेबल आउक्सीजन कंसंट्रेटर जल से जल खरीद पूरी कर अधिक संक्रमन वाले राज्यों को पांसो और पीए से ऑक्सीजन सायंद्र पीम केर्स फंट के तहत मंजूर ऑक्सीजन के आपूर्थी बढ़ाने में लगी वायू सेना और रेलवे ऑक्सीजन एक्स्प्रेस ने उस्तर प्रदेश महाराष्ट दिल्ली और मध्य प्रदेश में अब तक कुल पांसो तस में ट् प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने वायू सेना प्रमुक्त एरचीफ मार्शल आरकेज भधोरिया के साथ की बैठक भधोरिया ने कोविट से निपटने के लिए भारतिय वायू सेना की ओर से किये जा रहा है प्रियासों के बारे में प्रदान मंतरी को दी जानकारी पीएम मोदी ने किर रूसी राश्पदी वलामिदीर पुतिन के साथ पोन पर बात पीएम मोदी ने कहा मेरे दोस्त पुतिन के साथ शांदार वारता दोनों निताओं ने कोविट के हालात पर की बात चीद COVID के खिलाफ जंग में भारत की मदद के लिए का धनिवाद COVID के खिलाफ जंग में भारत की मदद को बढ़े दुनिया बर के हाथ अमेरिकी रास्पदी जो बाइडन ने कहा दवाएं और जरूरी चीजये भिजी जा रहे हैं भारत वैक्सीन के लिए कच्चा माल भी देगा अमेरिका, रूस, जर्मनी, सिंगापूर, कैनेडा, फिलिपीन, ताइवान और दक्षिन कोरिया जैसे देश भी भेज रहे मदद सीरम इंस्टिट्यूट ने कम की कोविशील्ड वैक्सीन की खीमत, अब राज्यों को 400 की जगा 300 रुपए प्रती डोस देनी होगी बीजेपी विधायक केसर सिंग गंगवार का कुरोना से निधन, नौईडा के अस्पताल में इलाज के दोरान तोड़ा दम, सीम योगी ने निधन पर जताया शोग सीम इलेवन की बैटक में सीम योगी ने दिये निर्देश हर सीएट सी में दस दस ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्द हों कोविट टेस्ट डेडिकेटेड बेड्स की शमता दोगनी की जाए, जुरत बंदो को डीम, सीम और रिम डिसिविर उपलब्द कराएं सीम योगी ने कहा समय से प्रयाप्त ऑक्सीजन मुहया कराई जाए, जीवन रक्षक दवाओं की उपलब्दता सुनिच्चे तो, हर जिले में दो-दो सीएट सी कोविट डेडिकेटेट की जाए, कोविट अस्पताल की इस्तिथी पर नजर रखे वारनसी में रेम डेसिविर इंजेक्शन की काला बाजारी, पोलिस ने काला बाजारी के आरूप में युबक को क्या गिरफतार, युबक का कहना है, उसे ऑनलाइन कलास के लिए रुप्यों की जरुरत थी इसके इंजेक्शन बेच रहा था, अस्पताल के बाहर खड़े होक मरीजों के परजनों को 15,000 में देता था इंजेक्शन, गाजियाबाद में 8 महीने के मासूम ने करोना को हराया, 15 दिन तक करोना से जंग लड़ रहा सा मासूम, तेज बुखार और सांस लेने की तकलीव से जूज रहा था, 8 महीने का मासूम, निजी अस्पताल में भरती मास तुम को डॉक्टर्स ने बताया था गमधीर केंद्रिय मंत्री साधवी निरंजन जोती कारगार राज मंत्री सहित बीजेपी नेताओं के साथ दिलास्पताल में औचिक निरिक्षन करने पहुंची, तडपते मरीजों का लिया हाल चाल, उनके परिजनों को दिया आश्वासन, ट्राइवेट गाड़ी भेजकर आकसीज कुरोना महमारी के बढ़ते प्रकोप का दिखा असर पुलिस कमिस्टर लखनाओ की अगवाई में, रिजर्ट पुलिस क्लाइन लखनाओ परिसर को किया गया सेनिटाइज शाजापुर के मेडिकल कॉलेज में मानपता हुई शर्मसार, पांच पे दिन हो पाया कुरोना मरीज का अंतिम संसकार, पांच दिन तक शब पढ़े रहने के बाद, एम्बुलेंस चालकों की मदद से महिला की बेटी निती मुखागनी राय बरेली के शमचान घाट पर सौ से अधिक लाशे जलती रोजाना, लोगों को शर्म का अंतिम संसकार करने के लिए करना पड़ता बारी का इंतिजार, कुरोना से हुई मौतों और सामाने मौतों की लाशों को जलाने के लिए अलग-अलग बनाये गए घाट, घाट पर शमचान घाट पर रोजाना आ रहे करीब 150 से 200 शव, एक घाट पर रोज हो रहा, सतर से 80 शवों का अंतिम संसकार, घाट पर शवदा करने वाले भी हो रहे हैं बिमार कॉंग्रेस के फूर मुंबई अध्यक्ष एकनाद गायकवार का करोना से निधन, मुंबई के ब्रीच केंडी अस्पताल में चल रहा था करोना का इलाज, एकनाद गायकवार महरास्प की शिक्षा मंतरी वर्षा गायकवार के पिता थे देश में जारी है किलर कोरोना का कहर गाजयबाद में पत्रकार राजू मिश्रा का निधर कोरोना संक्रमित होने के बावजूर तीन दिनों से नहीं मिला था वेंटी लेटर देरदून परशासन की लापरवाही का बड़ा खुलासा बिना जांच के ऑक्सिजन सप्लाई के लिए नंबर किये जारी सभी नंबर बंद या गलत निकले देश में करोना आकडों ने तोड़े सारे पुराने रिकॉर्ड पहली बार पिछले 24 घंटे में 3,60,969 मरीज एक दिन के अंदर 3,293 मौस से मचा हरकां 27 अप्रेल तक देश भर में 14,78,366 लोग को करोना की खुराग दी जा चुकी है बीते दिन 25,56,182 लोग को करोना के ठीके लगे भारत में अब तक 28,27,00,000 से जादा करोना सेंपल टेस्ट किये जा चुके हैं इनमें से 17,23,000 से जादा सेंपल एक दिन में टेस्ट किये गए देश में करोना केस बढ़ कर हुए 1,89,97,266 एक्टिव केस की तादाद पहुँची 29,88,709 करोना से जान गवाने वालों का आकड़ा हुआ 2,187 इसके लावा एक करोड 48,17,371 लोग ठीक होकर अस्पताल से डिस्चार्ड यूपी में लगातार चौथे दिन करोना के आकड़ों में कमी पिछले 24 घंटे में करोना के 29,824 नए केस मिले 266 बरीजों की हुई मौट प्रदेश में ऑफसीजन के आपूर्थी को लेकर अपर मुख्य सचिप ग्रह अवनीश अवसी ने दी जानकारी कहा अब तक प्रदेश के आस्पतालों में रिकॉर्ड ऑफसीजन की हुई सप्लाई ऑफसीजन की सप्लाई को लेकर बनाया गया कंट्रोल रूम केंद्री राज्य मंत्री डॉक्टर संजीब आलियान ने दिला चिकित साले मुझफर नगर में विवस्थाओं का लिया जायजा मरीजों के तिमारदारों से भी की बाचीत हर संभव मदद का दिया आश्वासन राहुल गांधी ने कुरोना के बिगड़ते हालात पर किया ट्वीट लिखा किसी का दिल चूने के लिए हाथ चूने की जरुरत नहीं मदद का हाथ बढ़ाते चलो इस अंधे सिस्टम को सच दिखाते चलो कुरोना संकट की भी जनता के नाम प्रियंका गांधी वॉडरा का पत लिखा पूरे देश में सासों के लिए चल रही है जंग इस सरकार ने देश के उम्मीदों को तोड़ा है कॉंग्रेस महासरचेफ प्रियंका गांधी ने कहा मैंने कभी नहीं सोचा था सरकार ऐसे फीट दिखाएगी लड़ाई में सब एक है भेदों को नहीं पहचानता वाइरस संकट की घडी में आगे आये मल्सी वसीम बरेलवी अपनी फूरे साल की विधायक निदी COVID वेस्थाओं के लिए ओक्सीजन वेंटिलेटर खरीदने के लिए दी विधायक निदी आगरा में औक्सीजन की आपूर्थी के लिए वायुसेना की मदद पर लोड होकर आएगे औक्सीजन टेंकर कानपूर से औक्सीजन की किलत के बीच एक अच्छी खबर अब खपत और बती हुए औक्सीजन को लेकर मिलेगी सटीक जानकारी IIT कानपूर ने बनाया एप, CM योगी के निर्दीश पर तयार किया गया एप गाजियबाद में जिलास्पताल में लेब टेक्नीशन से मार पीट फीडित टेक्नीशन ने पुलिस से की शिकायत करवाई ना होने पर कोविड जांच छप करने की कही बाद पताबगर में जिलास्पताल का हाल बेहाल मरीजों को नहीं मिल रहे है बैट्स जमीन पर लेटा कर किया जा रहा है मरीजों का इलाज वीडियो वाइरत सुल्तानपूर अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ती देख डॉक्टर घबराकर CMS के पास भग गए जिसके बाद CMS साहब पुलिस फोर्स के साथ अस्पताल पहुँचे दो करोड चोहतर लाफ रुपे खर्च करने के बाद भी जिलास्पताल टेहरी में पांच बेट का ICU बना शोपीज जिलास्पताल का संचालन PPP मोड पर हिमालियन अस्पताल जोली ग्रांट कर रहा है सभी लोगों का किया जा रहा रैपिड एंटिजन टेस्ट, आठी PCI टेस्ट रिपोर्ट दिखाने पर ही दी जा रही एंट्री, रोजाना 200-200 लोगों की हो रही जांच उत्तरकाशी में करोना के 242 नए केस सामने आए, जिसके बाद जिले में करोना एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 741 हो गई कुरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बादारों को दो बज़े के बाद बंद करने का फैसला लिया गया दो बज़े के बाद सिर्फ जरूरी सेवाओं को छोड़ कर सब कुछ बंद रहेगा कुम्ब नगरी हरदवार में महा कुम्ब के सारे शाहि स्नान पूर्ण होने के बाद हरदवार जिले में तीन मई तक लगा कोविट करफ्यू सिर्फ जरूरी सेवाओं को ही चूट हरदवार पुलिस ने अनावश्चक रूप से घुम रहे लुगों के काटे चालान कुरोना काल में नौईडा पुलिस ने पेश की मिसाल पुलिस ने कराया कोविट मरीज कान्तिम संसकार पुलिस की मदद से बेटी ने दीट पिता को मुखागनी जालौन में अन्यंत्रित होकर गैस टेंकर पलटा लक्टनौ से गुजरा जा रहाता गैस टेंकर हाईवे पर बाल बाल बचा टेंकर चालक एट धानक शेत्र के जांसी कानपूर राश्ट्रिय राजमार्क एनिट 27 की घटना कानपूर में निर्माना धीन बिल्डिंग गिरने से एक की मौत दूसरा गंभी रूप से घायल शट्रिंग खोलने के दौरान हुआ हाथसा अबाद से कानपूर आ रही मालगाडी के दो डब्बे पट्री से उतरे रेलवे अधिकारियों और आजपास के लोगों में मचा हर कम मालगाडी के डिब्बे के ओड़े पर खचे पास में खड़े लोग बाल बचे रेलवे ट्रैक को अबादित दिब्बे में बैठे गार्ड को आई गंभीर चोटे बिलहौर इस्टेशन के पास कोई घटना हात्रस में जहरीली शराब पीने से 6 लोग की मौद 6 से जादा लोग गंभीर रूप से जखमी हात्रस में शराब पीने से 6 लोग की मौद के मामले में कारवाई एस्पी ने हलका परभारी हलका बीट आरक्षी को लापरवाई बरतने के आरोप में किया ने लंबे परभारी निरिक्षक की भूमिका की जाच किया देश मिर्दपूर के छोटी गुदरी लाके में बड़ा हास्ता मकान की छदगिरी मलबे में दबने से 5 लोग की मौद रेस्क्यू टीम ने काफी मशक्कत के बाद मलबे से बाहर निकाले 5 लोग के शब पुराने मकान में किराये पर रहता था परिवार अचानक सोते वक्त हुआ हास्ता सीम ने हास्ते पर दुख जताते वे मुआफजे का एलान किया मिर्दगों के परिजनों को दो दो लाकी आर्थिक मदद दी जाएगी बर्रामपूर के चंदरपूर गाउं में मजदूरों से भरी पिकप पलटने से एक की मौद 19 मजदूर घायल पिकप में टोटल 80 लोग सवार थे घायलों को मेमोरियल अस्पताल में कराये गया भरती हरदोई में बोर्वेल में गिरे मासूम की अस्पताल पहुचने पर मौद तीन साल के बच्चे को रेस्क्यू कर निकाला गया था भाई के साथ खेलते वक बोर्वेल में गिरा था मासूम हरपालपूर के सतोथा गाउं का मामला हमीरपूर में दो ट्रकों में भीशन भीणन के बाद लगी आग गिट्टी और मौरंग लेकर आ रहे थे दोनों ट्रक मौधा थाना शित के नैशनल हाईवेज 34 की घटना आग में जलकर एक ट्रक ड्राइवर की मौके पर मौत दूसरा गंभीर हालत में अस्पताल में भरती मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेट की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया राइबरेली के रेलकोच कारखाने में लगी भेंकराग धुदू कर जला लाकों का सामान दमकल कर्मियों ने आग पर पाया काबू राधानी लक्रों में आग का कहर चिनहट में प्लाइ फैक्टरी में लगी भी शनाग मौके पर पहुँची करीब एक दरजन फायर ब्रिगेट की गाड़िया मौ में एक लाग का इनामी बदमाश धेर मुटभेड में मारा गया बदमाश लालू यादव लालू पर दर से 82 संगीन मुकद में लालू का एक साथी एनकाउंटर के दौरान फरार आजमगर्ड में पुलिस ने दो गांजा तसकरों गिरफतार किया तसकरों के पास से पुलिस ने सवा 2 किलो अवैद गांजा बरामत किया है अब तसकरों से पूस्ताच कर रही है पुलिस महराज गंज में खेत में शक्स का शब बरामत शब को जैसे ही ग्रामीडों ने देखा इसकी सूचना उन्होंने पुलिस को दी घंटों देर बाद भी मिर्टक की पहचान नहीं हो सकी महुँ जिले में अंतिम चरण के मद्दान के लिए पूलिंग पार्टियां होई रवाना जिले के सभी नौ ब्लोक से पूलिंग पार्टियों को उनके साजु सामान के साथ रवाना किया गया सभी को महामारी में पूरे कोबिट प्रोटोकॉल के तहर्ट चुनाव संपन कराने की सक्थ हिराय दी गई सोन भद्र में पंचाय चुनाव के लिए पूलिंग पार्टियां मद्दान के लिए रवाना मद्दान कर्मी नहीं रख रहे कुरोना नियमों का पालन मिर्जापुर में पंचाय चुनाव में मद्दान के दोरान हुए बवाल को लेकर पूलिस की कारवाई पांच आरोपी गिरफ़तार ग्यारा नामजद और अग्याद पर मुकतमा दर्थ काशी विष्पनात मंदिर परिक्षेतर में इस्तित प्राचीन अक्षेवट गिरने से मचा हड़कम काशी विष्पनात कोरीडोर के निर्मान काम के दायरे में आ गया था अक्षेवट मंदिर के मांद अक्षेवट गिरने को मान रहा है अशुप परस्टिम बंगाल में आठवे और अंतिम चरण का मद्दान गुरुवार को सभी तैयारियां फूरी चुनाव आयोग ने मदगना वाले राज्यों को भेजे दिशा निर्देश कोविड-19 के दिशा निर्देश का सक्ती से पालन करने को कहा उमीदवार या एजेंट को मदगना से पहले देनी होगी कोविड-negative रिपोर्ट विजे जलूस पर सक्त पाबंदी दिल्ली में राश्यराजधानी राज्यशेतर शासन अधिनियम 2021 नए कानून के मताबिक दिल्ली की सरकार को अब कोई भी कारेकारी फैसला लेने से पहले उपराजिपाल के अनुमती लेनी ज़रूरी है महराजध के ठाने के पास प्राइम क्रिटी केर हॉस्पिटल में लगी भ्यंकरा आननफानन में मरीजों को शिफ्ट किया गया इस जोरान चार मरीजों ने दम तोड़ दिया ये आग सुबा तीन मज़कर चालिस मिनट पर लगी घटना इस्तल पर दमकल की तीन गाड़ी और पाँच एम्बूलेंस भेजी गई जिसके बाद आग पर काबू पाया गया आईसियो में भरती छे मरीजों समेथ 20 मरीजों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया पूर्वोत्तर भारत में सुबा भुकम के जोड़दार जटके भैसूस किये गए ये भुकम असम में घाले उत्तर बंकाल में आया असम के सोनितपुर में रिक्टर पैमाने पर 6 दशमलब 4 मापी गई तीवृता पूर्थान मंतिर नरेन रमोदी न राज्ये के कुछ हिस्सों में भुकम को लेकर असम के मुख्य मंतिरी सर्बानन सोनोवाल से बात की केंदर से हर संभब मदद का दिया आश्वास है